दोस्तों नमस्कार, Homeo Gyan Homeopathy चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों सबसे पहले तो मैं माफ़ी चाहूँगा मेरे सभी मित्रों से, सभी पेशेंट्स से जो इस चैनल का लाभ उठाते हैं कि मैं काफ़ी दिनों से आप लोगों से दूर रहा। मेरा लास्ट वीडियो जो पोस्टेड है चैनल पे वो सितंबर 2021 का है, करीब करीब 10 महीने हो गए हैं। मैं साथ में माफ़ी के साथ साथ ये बताना भी चाहूँगा कि मैं एक्चुअली में समाज सेवा यानी कि सोशल सर्विस करता हूँ और homeopathy उसी के लिए है। Homeopathy से मेरा पर्पज़ कोई इनकम का नहीं है, इसे सोशल सर्विस और हज़ारों लोग इसका फ़ायदा उठा चुके हैं। इसीलिए अलग-अलग शहरों से जो मेरे जानने वाले हैं, जो लाभ उठा चुके हैं पेशेंट्स, वो काफ़ी फ़ोन करते हैं और थोड़ी नाराज़गी भी आजकल जता रहे हैं। अभी कुछ ज़्यादा ही हो गया था तो उन्होंने मजबूर कर दिया कि मैं वापस से चैनल पर आऊँ और वीडियो बनाऊँ। दोस्तों एक चीज़ मैं बताऊँ अपने सभी दर्शकों को, व्यूअर्स को, कि यहाँ Homeo Gyan चैनल पे आपको जो भी देखने को मिलता है वो वो दवाएँ हैं जिनका क्लिनिकल ट्रायल मैंने खुद ने किया है, ये हमने किया है और जिनसे लोगों को फ़ायदा हुआ है। यानी कि ये कही सुनी पढ़ी पढ़ाई बातें नहीं हैं खाली, ये सारी मेडिसिन्स और मेडिसिन्स के फार्मूले टेस्टेड हैं। जब लोगों को फ़ायदा हुआ है तभी जो है मैं आपको इसको बताता हूँ। क्योंकि मैं सोशल सर्विस करता हूँ तो सोशल हेल्प में कोई पैसा नहीं लेता। बहुत लोग आते हैं जिनको homeopathy की आवश्यकता होती है। अब तक मैं हज़ारों लोगों को प्रिस्क्राइब कर चुका हूँ मेडिसिन्स। उन मेडिसिन्स से जो जो फ़ायदा होता है, जो जो मेडिसिन प्रभावशाली होती हैं, जिनका क्लिनिक में अच्छे रिजल्ट आते हैं, मैं उन्हीं मेडिसिन को यहाँ रेफ़र करने की कोशिश करता हूँ। अनलाइक अदर्स मेरे को यहाँ पर इस चैनल पर बहुत सारे वीडियो के नंबर्स नहीं लगाने हैं, बहुत सारी भीड़ नहीं करनी है, मुझे इससे कोई ख़ास अर्निंग की कोई उम्मीद भी नहीं है और मैं चाहता भी नहीं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे बड़ी ही स्पेशल मेडिसिन की, जिसका नाम है Calcarea Carbonicum. ये Calcarea Carbonicum जो मेडिसिन है, अब इसे हम रेफ़र करेंगे इस पूरे वीडियो में calcarea carb के नाम से। दोस्तों जो calcarea carb है वो बहुत ही अद्भुत और बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और क्लिनिकल ट्रायल में हमने इसे काफ़ी प्रभावशाली पाया है। ये ओस्टर सेल्स से बनती है। ओस्टर सेल्स समुद्र में जो सीपियाँ होती हैं, बड़ी सीपियाँ, उनके मिड हिस्से से इसको बनती है और उस हिस्से को कैलकेरिया कार्बोनेट भी कहते हैं। तो ये सीपियों से बनने वाली मेडिसिन है, काफ़ी सारे रोगों में प्रभावशाली होती है। अब बात करेंगे वन बाई वन करके ये कहाँ कहाँ प्रभावशाली होती है।
सबसे पहली चीज़, जो लोग साइनस से परेशान हैं और काफ़ी सारी homeopathic medicine ऑलरेडी खा चुके हैं, अंग्रेजी भी खा चुके हैं और ख़ास असर उनको नहीं पड़ रहा है, तो उस केस में एक बार Calcarea Carbonicum का ट्रायल ज़रूर बनता है। हमारे क्लिनिकल ट्रायल में जो पेशेंट साइनस के किसी भी तरीके से ठीक नहीं हो रहे थे, या ये कह लीजिए कि जिनको आराम तो लग रहा था पर पूरी तरह ठीक नहीं हो पा रहे थे, वो पेशेंट्स Calcarea Carbonicum की 30 CH पोटेंसी से वो ठीक हो गए, उनको काफ़ी आराम लगा और इसका साइनस पर जो इफेक्ट रेट है वो 90% से ज़्यादा है। तो मैं यहाँ पर हर प्रॉब्लम के बारे में बताऊंगा कि कहाँ कहाँ calcarea carb का इस्तेमाल हो सकता है और साथ के साथ ये भी बताऊंगा कि उसकी मात्रा और डोज उस मर्ज में, उस प्रॉब्लम में कितनी होगी। तो साइनस के केस में 4 बूंद दिन में 3 बार मिनिमम लेनी है और अक्यूट केस में एक्चुअली जब साइनस इन्फेक्शन बढ़ा हुआ होता है तो बहुत ज़्यादा परेशानी करता है, नाक में दर्द भी होता है, बुखार भी हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है, नाक ब्लॉक रह-, ब्लॉक रहती है, खूं खूं की आवाज़ ऐसे निकलती है नाक से, क्योंकि कुछ ऐसा लगता है कि फंसा हुआ है और पेशेंट खूं खूं करके उसे निकालने की कोशिश करता है पर निकल नहीं पाता है, क्योंकि साइनस में जो बलगम होता है वो भरा हुआ होता है। तो ऐसी कंडीशन में दिन में 4 बूंद आप 5 बार ले सकते हैं शुरू के 5-6 दिन, और जैसे ही आराम हो जाए तो आप रिड्यूस करके डोज को दिन में 3 बार कर सकते हैं। ऐसा 15-20 दिन तक अगर आप लेंगे तो आपका साइनस काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। फिर आप मेंटेनेंस डोज के रूप में 4 बूंद दिन में 1 बार या 2 बार अगले 1 महीने तक लेते रहें तो साइनस की समस्या से काफ़ी छुटकारा मिल जाता है। हमारे क्लिनिकल ट्रायल में इसका जो रिजल्ट है वो बहुत ही अच्छा है। आपने जनरली, अ, साइनस के लिए काफ़ी मेडिसिन्स देखी होंगी, सुनी होंगी, बट calcarea carb को शायद नहीं अभी तक आपने चेक किया होगा। Calcarea carb जो है साइनस के केस में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है, अगर आप इसको ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। दूसरा जो प्रॉब्लम है जहां calcarea carb बहुत अच्छे से काम आती है वो है टॉन्सिल्स में। अगर टॉन्सिल्स बढ़ गए हैं, ग्लैंड सूज गए हैं, और इसके अलावा लिम्फ नोड भी, अगर शरीर में बहुत जगह लिम्फ नोड्स होते हैं, जो जानते हैं लिम्फ नोड्स के बारे में उनको समझ में आ जाएगा कि लिम्फ नोड पूरी बॉडी के अंदर में होते हैं, और ये अगर बढ़ गए हैं, सूज गए हैं या टॉन्सिल सूज गए हैं तो वहाँ calcarea carb बहुत अच्छे से काम करती है। दिन में 3 बार 4-4 बूंद आप जो है इसको ले सकते हैं। डायरेक्ट टंग पर भी ले सकते हैं, यानी कि जीभ पर आप सीधा भी ले सकते हैं, या 10 एम एल पानी के साथ 4 बूंद आप मिला करके ऐसे दिन में सुबह, दोपहर, शाम ले सकते हैं। काफ़ी आराम जो है ये टॉन्सिल्स के केस में करती है।
उसके बाद अगला वाला जो प्रॉब्लम है वो है हेयर इचिंग। जिन लोगों को हेयर इचिंग की समस्या है, सिर के अंदर खुजली होती है, एक्जिमा हो गया है, उनके लिए calcarea carb बहुत अच्छा काम करती है। ऐसे लोगों को calcarea carb की 200 CH की, ध्यान रखिएगा ये पिक्चर 30 की लगी है, क्योंकि बार बार पिक्चर चेंज करना मुश्किल होता है, ये पिक्चर लगा दिया है। बट अगर जिसको किसी के सिर में अगर ज़्यादा खुजली होती है, एक्जिमा की वजह से होती है, या और जो है सिर के अंदर में किसी तरह की एलर्जी हो रखी है, तो calcarea carb 200 CH में 4 बूंद दिन में 3 बार लेने से काफ़ी आराम मिलता है। इसके अलावा जिन लोगों के बॉडी में एक्जिमा रहता है, स्पेशली बच्चे, बच्चे जो 13-14 साल तक के बच्चे, चाहे वो 1 साल के हों, 2 साल के, अप टू 14 ईयर्स, अगर शरीर में एक्जिमा है, एक्जिमा इस तरह के चकत्ते से दिखते हैं, खुजली होती है, खारिश होती है, उनके लिए calcarea carb जो है बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और काफ़ी सपोर्ट करती है ऐसे केस में। अगर बड़ों को एक्जिमा है तो 200 CH की पोटेंसी में इसको लेना है, बच्चों में है तो 30 CH की में लेना है। अगर बच्चा 2 साल तक का है तो सिर्फ एक बूंद देनी है दिन में 3 बार, और अगर बच्चा 10-12 साल से ऊपर का है तब आप उसको 2 से 3 ड्रॉप दे सकते हैं। बड़ों के अंदर जिनमें एक्जिमा की समस्या है तो 200 CH लेना है और 4 बूंद दिन में 3 बार लेना है, एटलीस्ट 15 दिन तक, तो रिजल्ट आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। जिन लोगों के अल्सर की समस्या रहती है, मुंह में छाले बनते रहते हैं, तो उनको जो है ये calcarea carb बहुत अच्छे से सूट आती है, पेट में गर्मी रहती है। तो आप ऐसा करें, जिनको छालों की समस्या रहती है मुंह में बराबर, वो calcarea carb के साथ नक्स वोमिका का भी इस्तेमाल करें। तो 30 CH की पोटेंसी में नक्स वोमिका ले लें और 30 CH की पोटेंसी में calcarea carb ले लें। इन दोनों मेडिसिन की 4-4 बूंद 50 ml गुनगुने पानी में या फिर रूम टेम्परेचर पानी में, जो फिल्टर का अगर आप पानी पीते हैं तो नॉर्मल पानी जो है फिल्टर का एक गिलास में ले लें, उसमें 4-4 मतलब आधा गिलास पानी लेके 4-4 बूंद calcarea carb की डालें, 4 बूंद 30 CH में, और 30 CH जो है नक्स वोमिका की भी 4 बूंद डाल लें। ऐसे करके आप दिन में 2 से 3 दफ़े लें, आपको छालों की समस्या से निजात मिल जाएगी। ये एक बड़ी ही बेहतरीन मेडिसिन है जिन लोगों को क्रोनिक लंग इन्फेक्शन होता है, जिन लोगों को लंबे टाइम से खांसी होती है और वो ठीक नहीं हो रही है और सांस लेने में तकलीफ़ होती है, या ऑक्सीजन का लेवल इसलिए गिर जाता है क्योंकि लंग में इन्फेक्शन है, तो उस इन्फेक्शन के केस में बहुत अच्छा काम करती है calcarea carb. Calcarea carb की दो हंड्रेड, टू हंड्रेड सी एच, दो सौ सी एच की जो पोटेंसी की मेडिसिन है, 200 CH की, वो लेनी चाहिए और सुबह शाम जो है आप इसका इस्तेमाल करेंगे, सुबह और शाम। लेकिन जब ये अक्यूट हो, यानी कि शुरुआती दिनों में, जैसे क्रॉनिक होता है, क्रॉनिक का मतलब ये है कोई बीमारी लंबे टाइम से चली आ रही है, और अक्यूट का मतलब है कोई अचानक से सडन अटैक हुआ है। तो क्रॉनिक जो है लंग इन्फेक्शन में भी कभी-कभी सडन जो है ऐसे खांसी उठ जाती है, उस केस में अगर वो ज़्यादा हो रही हो तो आप उतने टाइम के लिए उसे अक्यूट मान लीजिए और दिन में आप 4 से 5 बार इसको ले सकते हैं। डायरेक्ट टंग पे भी ले सकते हैं, जीभ पर ले सकते हैं, या फिर आप 15-20 एम एल पानी में ले सकते हैं। तो शुरू के 2-3 दिन जो है इसको लेना है दिन में 4 बार, और फिर आप इसे घटा करके दिन में 3 दफ़े कर देंगे, फिर ग्रेजुअली रिड्यूस करते हुए दिन में 2 बार कर देंगे। ऐसा करते हुए आपको 20 से 25 दिन calcarea carb को लेना है, तो आपकी क्रोनिक लंग इन्फेक्शन की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर ती-, 25-30 दिन में ना हो और आपको इम्प्रूवमेंट लगे तो आप इसको सिंगल डोज के रूप में एज ए मेंटेनेंस डोज चलाते रहिएगा और आप पाएंगे कि आप 1.5 से 2 महीने में पूरी तरह से लंग इन्फेक्शन के जो है, जो प्रॉब्लम थी आपकी, वो ठीक हो गई है। दोस्तों, जिन लोगों के गम में ब्लीडिंग होती है, यानी जो मसूड़े होते हैं उनमें से ब्लड आता है, खून आता है, पीब आती है, उनके लिए भी calcarea carb बहुत अच्छी मेडिसिन है। Calcarea carb की 200 CH की पोटेंसी में अगर इस मेडिसिन को लिया जाए तो सुबह दोपहर शाम 3 दफ़े, तो सोते वक्त ज़रूर लें इसको, तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। ये जो है जो, जो मसूड़ों के अंदर जो पीब आती है, जो स्वेलिंग आती है, उसको रिड्यूस करती है और मसूड़ों से खून आने को बंद भी करती है। तो calcarea carb जो है वो बहुत अच्छी मेडिसिन है स्वेलिंग के लिए। अगर बच्चे छोटे हैं तब अगर ये बच्चे को देनी है तो 30 CH की पोटेंसी में दें, अगर बड़े को देनी है तो 200 CH की पोटेंसी में दें। दिन में मिनिमम 3 बार। बहुत अक्यूट कंडीशन है, ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो दिन में 5 बार तक ले सकते हैं, 4 बूंद लेनी है। अगर बच्चा छोटा है अप टू 5 इयर्स 1 बूंद लेनी है, अप टू 10 इयर्स 2 बूंद लेनी है, और 10 साल से बड़े बच्चे के लिए 10 से 15 साल के 3 बूंद और पूरे एडल्ट 4 बूंद आपको देनी है। तो दोस्तों ये थे calcarea carb के बेनिफिट बहुत सारे मर्ज में, बहुत सारे रोगों में। एक बेनिफिट इसका और भी है जो एस्थेटिक बेनिफिट है, वो है मोटापे में। जिन लोगों को बेली फैट है, ये फैट में ध्यान रखिएगा, कि बहुत सारे लोगों को ऊपर अपर बॉडी में फैट नहीं होता, लोअर बॉडी में यानी कि टांगों में भी फैट नहीं होता और चेस्ट की साइड भी ज़्यादा फैट नहीं होता, लेकिन पेट निकल जाता है। तो जिन लोगों का बेली फैट है, खाली पेट निकला हुआ है, उन लोगों के लिए calcarea carb बहुत अच्छी मेडिसिन है। उस केस में 30 CH की पोटेंसी में इसको दिन में 2 बार लेना चाहिए और कम से कम 1.5 से 2 महीने इसको कंटिन्यूस लेते रहना चाहिए। इससे मेटाबॉलिज्म रेट ठीक होता है, फैट बर्न करने में सहायता मिलती है और मोटापे से भी काफ़ी हद तक आराम मिलता है। यानी कि अगर आप फैट बर्न करने की, बेली फैट को बर्न करने की जो तैयारी कर रहे हैं तो उस केस में भी calcarea carb आपको हेल्प कर सकती है। तो दोस्तों ये थे calcarea carb के बारे में कि calcarea carb आपको किस किस बीमारी में हेल्प करती है और किस मात्रा में आपको लेनी चाहिए और किस पोटेंसी में लेनी चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ आया होगा। और आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही हो तो मुझे कमेंट में लिख दीजिएगा। और थोड़ा सा इनकरेजमेंट बढ़ाने के लिए अगर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं, वैसे आपकी इच्छा है तो कर लीजिएगा, क्योंकि मैं जनरली सोशल सर्विसेज में इतना इंगेज रहता हूँ कि मेरे को वक्त नहीं मिलता है कि मैं वीडियो बनाऊँ। तो अगर आप थोड़ा सा इनकरेजमेंट देंगे तो हो सकता है कि मैं वापस से चैनल पे आ जाऊँ, और अभी नहीं मालूम कि सेकंड वीडियो आपको कब मिलेगा, बट मैं आपको ये अश्योर करता हूँ कि जो भी कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलेगा वो सारा का सारा अधिकतर कंटेंट ट्रायल एंड टेस्टेड है, वो काम करता है, ये उठा करके कॉपी पेस्टेड नहीं है। मैं फिर से बता दूं, यहाँ कोई भी कंटेंट सिर्फ इसलिए नहीं डाला जा रहा है कि चैनल बिल्ड करना है, ऐसा कोई इरादा नहीं है, ऐसी कोई इंटेंशन नहीं है। ओनली जो इंटेंशन है वो है पब्लिक सर्विस। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए और मुझे सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.